हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे इंडिकेटर के बारे में जो इंडिकेटर आपकी पूरी की पूरी यहाँ पे लाइफ चेंज करने वाला है। जो भी आपने ट्रेडिंग करके पैसा अपना नुकसान किया, जो भी पैसा आपने मार्केट को दिया है, सारा का सारा पैसा आप रिकवर कर सकते हो, लेकिन शर्त क्या है। और ये इंडिकेटर आपको हर एक प्लेटफॉर्म के ऊपर फ्री में देखने को मिल रहा है, चाहे आपके पास काइट हो, चाहे आपके पास angel one हो, चाहे किसी भी कंपनी का अगर आपके पास डीमेट अकाउंट है, वहाँ पर आपको फ्री में देखने को मिलता है। और एक चीज़ मैं आपको दावे के साथ ये कह सकता हूँ, अगर ये इंडिकेटर के लिए अगर आने वाले समय के अंदर कोई अगर थर्ड पार्टी कंपनी आपसे अगर पैसे मांगने लग जाए तो भी हम लोग ये इंडिकेटर को पैसे दे के भी खरीदेंगे। कारण क्या है, ये इंडिकेटर भाई ये लेवल पे काम करता है। अगर आप लोग ये इंडिकेटर से अगर 10 में से अगर अपना 10 ट्रेड लोगे तो 10 में से आपको 9 बार ऐसा होगा भी आपको ये पैसा दे के ही जाएगा, आप इससे मतलब प्रॉफिट गेन कर पाओगे। अगर तो अभी टाइम हो रहा है लगभग बारह बज के पचास मिनट का टाइम हो रहा है, अगर मैं अभी आपको बोलूँ भाई किसी भी स्ट्राइक प्राइस में जाके आपको एंट्री लेनी है तो आप एंट्री नहीं ले पाओगे, आपको पता ही नहीं चलेगा ना मार्केट के अंदर अभी आपको पुट बाय करना चाहिए या आपको यहाँ पे कॉल बाय करना चाहिए। एक कैंडल ग्रीन बन गई और एक कैंडल वापस फिर यहाँ पे रेड बन गई, तो आपको पता ही नहीं चलेगा ना कि भाई मार्केट यहाँ पे अप जाने वाला है डाउन जाने वाला है। तो भाई ये इंडिकेटर वाला वीडियो काफ़ी शानदार होने वाला है, पूरी की पूरी आपकी लाइफ चेंज होने वाली ट्रेडिंग है। तो वीडियो पूरा देखना, डिटेल में समझने वाले हैं। और सबसे पहले देखते हैं टाइम फ्रेम। ये इंडिकेटर में आपको टाइम फ्रेम रखना है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम रखना है। और जो कैंडल आपको नॉर्मल यहाँ पे कैंडल आपको यहाँ पे रखनी है, आपको यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ यहाँ पे कैंडल में छेड़छाड़ बिल्कुल भी नहीं करना है। और आपको इंडिकेटर में आपको सिंपल सा लिखना है, बात समझना। आप लोग क्या करते हो, इंडिकेटर समझ जाते हो, लेकिन आप ना बाद में क्या करते हो, एक दो दिन के बाद में भूल जाते हो भाई इंडिकेटर का नाम क्या था। तो इंडिकेटर का नाम अपनी नोटबुक में आप लिख लीजिए, सिंपल सा नाम है MACD। अब देखो नाम देख के भाग मत जाना, पूरा समझने वाले भाई काम कैसे करता है। MACD, MACD हमने टाइप किया, नीचे इंडिकेटर आ गया, नीचे हमने इंडिकेटर पर क्लिक कर दिया और हमारा इंडिकेटर नीचे लग चुका है। और भाई लाइव मार्केट में देखने वाले अगर आपको एंट्री लेनी होती तो आप यहाँ पे कहाँ पे एंट्री लेते, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो ग्रीन लाइन है उसको हम लोग MACD line कहते हैं, जो रेड लाइन है उसको हम लोग यहाँ पे सिग्नल लाइन कहते हैं। अब यहाँ बात समझना, तो अभी भी यहाँ पे क्या हुआ, इसने ग्रीन लाइन ने नीचे आए। देखो बात समझना, ग्रीन लाइन अगर रेड लाइन के नीचे आए तो हमें यहाँ पे पुट साइड बाय करना चाहिए, अगर ग्रीन लाइन रेड लाइन के ऊपर जाए तो हमें यहाँ पे कॉल बाय करना चाहिए। सिंपल मेथड है, इसको भी इंग्लिश में क्या कहते हैं इसको, मतलब मैं अगर समझाने जाऊंगा तो आपका माइंड यहाँ पे काम करना बंद कर देगा। सिंपल समझना है, ग्रीन लाइन अगर रेड लाइन के नीचे आएगी तो पुट बाय करना है, अगर यहाँ पर रेड लाइन के ऊपर अगर ग्रीन लाइन चलेगी तो हमें पुट बाय करना है। अभी बात समझना, अभी यहाँ पे क्या हुआ, रेड लाइन ने क्या किया, यहाँ पे इसको क्रॉस किया नीचे के साइड, मतलब पुट साइड की तरफ कहाँ पे किया और कौन सी कैंडल थी, आपको यहाँ पे क्लिक क्लिक करना पड़ेगा। तो ये वाली कैंडल थी, बात समझना, ये वाली कैंडल ने हमें सिग्नल दिया कि भाई अभी मार्केट नीचे जाने वाला है, यहाँ पे यहाँ पे क्या हुआ, ग्रीन लाइन ने क्या किया, रेड लाइन को नीचे के साइड यहाँ पे क्रॉस किया। तो जैसे ही इसने यहाँ पे सिग्नल दिया वहाँ पे हमें एंट्री कभी नहीं लेनी है। सेकंड कैंडल बनने दो, सेकंड कैंडल वो जो जहाँ पे हमें सिग्नल दिया उसकी अगर लो को ब्रेकआउट करके सेकंड कैंडल क्लोज होती है, देखो सेकंड कैंडल क्या हुआ यहाँ पे सेम यहाँ पे जो कैंडल बनी जहाँ पे सिग्नल दिया उसके जो नेक्स्ट कैंडल है उसके नीचे यहाँ पे ओपन हुई और यहाँ पे क्लोज भी उसके नीचे हुई। तो हम लोग यहाँ पे पुट प्लान करेंगे और हमें यहाँ, यहाँ तक एक अच्छा खासा प्रॉफिट गेन होता। अभी हमें एग्जिट कहाँ पे लेना, बात समझना। और एग्जिट का भी इसने हमें बता दिया, यहाँ पे इसने यहाँ पे क्रॉस फिर से कर दिया, बात समझ में आई। ग्रीन लाइन ने रेड लाइन को फिर से यहाँ पे क्रॉस कर दिया, तो हम लोग यहाँ से एग्जिट ले लेंगे, जो भी हमारा प्रॉफिट है वो हम लोग यहाँ पे बुक कर लेंगे। बात समझ में आ गई। इस प्रकार से आपको ट्रेडिंग करना है। एक तो हमने अभी समझा लाइव मार्केट में हम लोग देख रहे हैं, और ऐसा भी नहीं भाई मार्केट क्लोज हो गया उसके बाद देख रहे हैं। अभी यहाँ पे देखो एक यहाँ पे अच्छा खासा हमें मार्केट थोड़ा सा बुलिश हुआ था, अच्छा खासा लगभग 120 150 पॉइंट के आसपास मार्केट बुलिश हुआ। उसी टाइम पे इसने क्या किया, हमें यहाँ पे सिग्नल दिया। देखो ग्रीन लाइन ने रेड लाइन को यहाँ पे क्रॉस किया ये कैंडल के ऊपर। तो हमें क्या करना है, ये कैंडल पे फोकस बना के रखना है। लेकिन हम लोग ये कैंडल में एंट्री ले सकते हैं, लेकिन हम लोग लेते नहीं है। फिर सेकंड कैंडल का मैं हमेशा वेट करता हूँ, सेकंड कैंडल का वेट किया, सेकंड कैंडल इसके ऊपर ही ओपन हुई और उसके ऊपर ही क्लोज हो गई, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे बाय करेंगे कोई भी एक अच्छी स्ट्राइक प्राइस, मतलब आपको अच्छी प्राइस, मतलब जिस प्राइस पे निफ्टी Bank nifty चलता है उसके या तो 100 पॉइंट ऊपर या 100 पॉइंट नीचे, इसी प्रकार से आपको इन द मनी आपको ट्रेड करना चाहिए। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एंट्री लिया और एक हमारा अच्छा खासा हमें प्रॉफिट गेन हुआ। और हमें यहाँ पे एग्जिट कहाँ करना है, और एग्जिट का भी इसने बता दिया, ग्रीन लाइन जैसी रेड लाइन के नीचे आती है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें एग्जिट ले लेना है। आप इसके अंदर कम से कम अगर 100-200 ट्रेड लोगे तो आपको बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को मिलने वाला है। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ आपकी जो ट्रेडिंग की लाइफ है पूरी की पूरी आपकी लाइफ यहाँ पे चेंज होने वाली है, अगर आप आंख बंद करके मार्केट में ट्रेड करते रहोगे और आप मार्केट को पैसा देते ही रहोगे। आप ना कहीं भी जाके, अगर आप, मैं आपको दावे के साथ कह सक-, कह सकता हूँ, अगर 1000 चार्ट भी जाके रीड करोगे तो आपको पता चलेगा भाई ये इंडिकेटर यहाँ पे किस लेवल पे काम करता है। सिंपल है, ग्रीन लाइन अगर रेड लाइन को क्रॉस करती है, जो उसके जो मतलब जिस कैंडल पे क्रॉस करती है उसकी सेकंड कैंडल का हमें वेट करना है। अगर नीचे जा रही है, मान के चलते ये वाली कैंडल बनी, मा-, ग्रीन लाइन नीचे गई है, तो सेकंड कैंडल ये जो, जो, जो फर्स्ट कैंडल बनी उसके नीचे अगर क्लोज होते हैं तो हम लोग पुट यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। अगर यहाँ पे ग्रीन लाइन अगर रेड लाइन के ऊपर गई है, जो पहली कैंडल बनी है उसके बाद सेकंड कैंडल ऊपर बननी चाहिए और ऊपर ही क्लोज होनी चाहिए, तो जाके हम लोग वहाँ पे कॉल प्लान करेंगे। तो आपको वीडियो समझ में आ गया होगा और ये इंडिकेटर आपको यूज करना है। और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक यहाँ पे जरूर करना, चैनल को भी जरूर जरूर सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि आप, आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो मैं लाता रहता हूँ। और मेरा मकसद ये है भाई जो आपका लॉस हुआ मार्केट के अंदर, वो लॉस को हम लोग किस प्रकार यहाँ पे कवर कर सकते हैं। धन्यवाद।